हेलो फ्रेंड्स, आज हम स्टडी करेंगे पटवारी परीक्षा में पूछे गए प्रश्न में जो थर्टीन ऑफ़ दिसंबर की EVENING SHIFT हुई है, उसमें जो जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो हम आज डिस्कस करेंगे। चलिए देखते हैं हम उसमें कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था 2017 में कौन सी मिसाइल टेस्ट की है? तो 2017 में जो मिसाइल टेस्ट की है उसका नाम है निर्भया। तो उसका आंसर हो जाएगा निर्भया। मैं यहाँ लिख देता हूं निर्भया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी स्थापना किस अनुच्छेद से हुई? तो संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी स्थापना 315 अनुच्छेद से हुई है। तो इसका आंसर हो जाएगा 315, 315। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, 9 अगस्त को किस आंदोलन की वर्ष नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, 9 अगस्त को किस आंदोलन की वर्षगांठ मनाई जाती है? तो 9 अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन की वर्षगांठ मनाई जाती है। तो यहाँ आंसर हो जाएगा भारत छोड़ो आंदोलन। तो इसका आंसर हो जाएगा भारत छोड़ो आंदोलन। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, राजवाड़ा महल कहाँ स्थित है? तो राजवाड़ा महल स्थित है इंदौर में। तो इसका आंसर हो जाएगा इंदौर। तो इंदौर इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, भारतीय जन संघ की स्थापना कब हुई है? तो भारतीय जन संघ की स्थापना हुई है 1951 को। तो इसका आंसर है 1951। 1951 इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, बाज बहादुर महल कहाँ स्थित है? तो बाज बहादुर का महल है मांडू में स्थित है। तो मैं यहां लिख देता हूं, इसका आंसर है मांडू। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सोनाई नेशनल पार्क कहाँ है? तो सोनाई नेशनल पार्क है हमारा असम में। तो सोनाई नेशनल पार्क है असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, हॉटमेल के फाउंडर कौन है? तो हॉटमेल के फाउंडर है सबीर भाटिया। तो मैं यहां लिख देता हूं सबीर भाटिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, एनएचआरसी के अध्यक्ष कौन नियुक्त करता है? तो एनएचआरसी के अध्यक्ष को राष्ट्रपति नियुक्त करता है। राष्ट्रपति नियुक्त करता है। इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति। एनएचआरसी का आप फुल फॉर्म मेरे को मेरे कमेंट बॉक्स में आप लिखकर बताएंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, इनसेट वन बी कब लॉन्च हुई है? तो इनसेट वन बी लॉन्च हुई है 1983 में। तो इसका आंसर है 1983। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, आईएसपी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आईएसपी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। तो मैं यहां लिख देता हूं इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, इसका फुल फॉर्म होता है।
नेक्स्ट पूछा गया था ब्रेन ऑफ़ कंप्यूटर किसे बोलते हैं? तो ब्रेन ऑफ़ कंप्यूटर हम बोलते हैं सीपीयू को। तो इसका आंसर हो जाएगा सीपीयू। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था मॉनिटर को किससे कनेक्ट करते हैं? तो मॉनिटर को हम कनेक्ट करते हैं सीपीयू से। तो इसका आंसर हो जाएगा सीपीयू। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था स्पेलिंग चेक ऑन करने के लिए शॉर्टकट की क्या है? तो स्पेलिंग चेक ऑन करने के लिए शॉर्टकट की है हमारा अल्ट प्लस एफ़ सेवन। तो alt plus F seven, alt plus F seven इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है विंडोज़ 98 क्या है? तो विंडोज़ 98 है ऑपरेटिंग सिस्टम। तो विंडोज़ 98 है ऑपरेटिंग सिस्टम। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कंप्यूटर का बेसिक वर्क क्या है? तो कंप्यूटर का बेसिक वर्क है कैलकुलेशन करना, तो कैलकुलेशन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था एमएस ऑफ़िस किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? तो एमएस ऑफ़िस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है एमएस ऑफ़िस। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फ़र्स्ट चिप, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था first single chip micro processor कौन सा है? तो वो है Intel four zero, Intel four zero zero four, ये इसका राइट आंसर है। I hope आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.